Hey friends, hello, welcome to ashu'z kitchen. आज की हमारी रेसिपी है dahi wada. आज हम vrat के लिए dahi wada बनाएंगे। ये dahi wada बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी है। इसे आप किसी भी vrat में खा सकते हैं, जैसे कि महाशिवरात्रि, नवरात्रि। तो चलिए शुरुआत करते हैं इंग्रेडिएंट्स से। इंग्रेडिएंट्स में हमने लिया है dahi, दो मीडियम साइज़ के आलू बॉईल करके स्मैश किए हैं, नमक, जीरा पाउडर, साबूदाने का आटा, हरी मिर्च, शक्कर और तेल वड़े डीप फ्राई करने के लिए लिया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल में स्मैश पोटैटो लेंगे, उसमें नमक डाल देंगे, साबूदाने का आटा, हरी मिर्च और जीरा पाउडर। थोड़ी सी जीरा पाउडर हम गार्निशिंग के लिए बचा के रखेंगे। अब हम सारा मिक्सचर मिक्स करेंगे। आप चाहे तो साबूदाने के आटे की जगह पे सिंगाड़े का आटा भी ले सकते हैं। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहे तो इसे स्मैशर से मिक्स कर सकते हैं। अब हम इसके गोले बनाएंगे। सारे गोले बना के रेडी है। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। एक गोला लेके उसे हल्के हाथ से प्रेस करना है और उसे वड़े का शेप देना है। थोड़ा साबूदाने का आटा लेंगे और उसमें ये वड़ा डीप करेंगे और उसे डीप फ्राई करेंगे। तेल गरम है। सेम प्रोसेस से हम बाकी के वड़े भी तैयार कर लेंगे। वड़े क्रिस्पी होने के लिए हम इसे साबूदाने के आटे में लपेटेंगे। मीडियम फ्लेम पे हमें वड़े डीप फ्राई करने हैं। एक वड़ा हमने अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करके ले लिया है। अब हम बाकी के वड़े भी सेम प्रोसेस से फ्राई करेंगे। ध्यान रहे, जब भी वड़े बनाने हैं तो मीडियम फ्लेम पे ही हमें वड़े बनाने हैं। सेम प्रोसेस से हमने सारे वड़े डीप फ्राई करके ले लिए हैं और अब हम dahi प्रिपेयर करेंगे। हमने दो कप dahi लिया है, उसमें हम नमक डाल देंगे, एक चम्मच शक्कर डाल देंगे। अब अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद उसमें वड़े डाल देंगे और वड़े को अच्छे से dahi में डीप करेंगे। अब हम इसे दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे।
दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। उसके ऊपर थोड़ा सा दही डाल देंगे और उसके बाद उसके ऊपर थोड़ा सा जीरा पाउडर स्प्रिंकल करेंगे। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। टेस्टी फराली dahi vada बनकर रेडी है। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर कोई क्वेश्चन हो, कोई सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिए और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. Happy cooking. फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।